ग्यार्मी क्लास दा इन जन्दी जांच इस पाट दे बिच असी जो पढ़ांगे हो है कि इन जन्दी जांच क्यों किती जांदी है अते इन जन्दी जांच जो है क्यों जरूरी है क्योंकि अगर सानु जो है साध्य जो है लेवल 3 है अगर सानु नहीं पता होवेगा कि इन जन्दे बीच केड़ी-केड़ लीकेज हों दी है अते हलेक लीकेज नो दूर करन वास्ते सानु कीगी करना पैंदा है तांसी जो है किसे भी कस्टमर दी अगर प्रॉलम आंदी है गड़ी दे बीच लीकेज दी असी उसनों सौलब नहीं कर सकते इसलिए प्यारे बच्चियों तो आडली ये जो विशे है तो आडली जो आज दा जो वीडियो है बहुत ही महत्तापोर्न है तो उसे इसनों पूरी बीडियो नों देखना है प्यारे बच्चियों प्यारे बच्चियों आज जैसी पढ़ाँगे इंजन दी जांच इंजन दी जांच बिच आज इस पहलना पढ़ाँगे ओ है इंजन की हुंदा है दूसासी पढ़ांगे इंजन दे जांच क्यों जरूरी है तिसरी पढ़ांगे इंजन दे बिच केड़े केड़े रिसाग हुन दे हन इंजन दे बिच वाकवाक रिसाग हुन दे हन उना दे केड़े केड़े कारण हुन दे हन पहला आन्दा है इंजन की है इंजन जो है आटमोय दे विच उर्जा उत्पन करनवाला हिस्सा हुनता है जिसदे विच जो फ्यूल हुनता है चाहियो पट्रोल जन डीजल है उस विच रसायनिक उर्जा हुन दी है इंजन जो है उस रसायनिक उर्जा नू पहला ताप उर्जा पिच बदलता है आते उस तो बाद फिर उसनों गती उर्जा बिच बदलदा है जिस दे द्वारा साधी गड़ी दे पही चल दे हन आते गड़ी जो है रोड़ोते चलन जोग हुंदी है फिर आनता है कि इन जन्दी जाँच क्यों जुरूरी है आसे इंजन्दी जांच क्यों कर दिया है क्योंकि प्यारे बच्चियों ज़दों तक काफी समय तो बाद गल्ली चारंदों पुरंत इंजन्द बिच कुछ लीकेज होनियां शुरू हो जान दिया हन। अगर आसे उहां लीकेज नू त्यान नाल नहीं रखांगे अते बाद बिच चोईक बहुत बड़ा संकट बन सकदियां हन। जिस दे कारण साड़ इंजन्द जो है वह भी गड़ीदा डैमेज हो सकदा है। इसलिए इंजन्द दी लंबी उमर दे लेई सानू उस दा समय समय सिर रख रखाव करना चाहिदा है। उस दी जांज करनी चाहिदी है ताकि इंजन्द दी उमर दे बिच बादा कीता जा सके। इंजन्द दे बीच केड़े केड़े रिसाब होन दे हान। पहला जो आरन्दा है वो आरन्दा है बलनशील गैसéri दार्जाब, दूसरी नमबर दै उंदा है कूलें्ट दा रिसाब, तीसरी नमबर दै उंदा है इंजन ओले रिसाब, छोथे नमबर दै इंदन जां फ्यूल प्यारे बच्चियों अन्दा है पि बलंशील गैसां दा रिसाव की हुंता है सानू किस तरह पता लगेगा कि इंजन्दे बीच बलंशील गैसा जो हन लीख हो गरी यह हन जो भी असी इंजन्दे उग्जॉस्ट मैंनी फोल्ड यह सारी से रचना दिखांगे अगर सानू उते बॉड़ी दे उते काले तूवें दे तब बे नजना आऊंगे ता सानू पता लगजेगा यह जो अग्जॉस्ट गैस जो है इस सिस्टम दे बिच्चों कितना कितों लीक हो रही है बलंशील गैसां दे नाल इंजन्दे उते यह परबाब पहनदा है पहला कि जो है इसना ग गैसां जो है इंजन्द बिच्चों कितों कितों लीक हो सकती है पहला पॉइंट है जिसता कि तुसी चित्तर बिच देख रहे हूँ कि जो वाल्व है वाल्व स्टम अते वाल्व जो गाइड है इसने बिचला जो एरिया है इसने बिच बहुत ज्यादा गैप है इतों भी कम बच्चियों आउंदा है spark plug अथे जित्ते सादे engine दे बिच नोजल फिट किती ही हुंदी है वो थे इक spark plug socket हुंदी है अगर वो socket जो है ओ हैड दे बिच्चे जो है gap हुंदे कारण जहाँ ओ जो थ्रेड जो हन और किस गे हन इस करके spark plug जो है वो socket बिच से इतना टाइट नहीं हो सकता उत्तों भी combustion गैसा बार आ सकती है हन फिर आउंदा है cylinder head gas cut इस तरह के दोसी देख्या हो वेगा engine block अते cylinder head दे बिच एक gas cut होंदी है जो leakage नो रोक कर दा काम कर दी है अगर इत cylinder head gas cut दोसी दे बिचकारों जहां के तों एक crack हो जान दी है ता combustion गैसा उस रस्ते वी जो हन वो बाहर नो आ सकती हन फिर आउंदा है इस तरह के तुसी देख रहे हो exhaust manifold अते intake manifold जित्ते engine block ना फिट किते गे होंदी हन ओथे भी जो है gas cut दी बरतों किती जान दी है अगर गैस cut लीग हो जान दी हन जहां catalic inverter जहां exhaust pipe गैरा लीग हो जान दी हन ओथों भी जो हन जलन शील गैसा हन ओ लीख हो सकती हन फिर आंदा है कि जिसा तुसी देख रहे हो इथे चित्तर दे विच पिस्टन आते कि सिंडर जो ब्लॉक है उस दी बाल दे विच बहुँ जादा गैप है जहां इंजन दियां रिंगा का किस जान दे कारण जो है उत्थों भी कंबच्चिन गैसा लीख हो के और संपते द्वारा फेरो बाहर नों निकल दिया हन इस ता तुसी देख्या कि इंजन दे विच ब सानु किस तरा पता लगेगा गड़ी दे विच कूलंट लीक हो रहा है जदो असी गड़ी जिते पार कर दे हां उसे थले देखांगे अगर सानु हारे रंग दा जा निले रंग दा कोई तलप दार्थ नजर आउंदा है तो सानु पता लग जेगा इस गड़ी दे कूलंट कि प्रवाब्ध रहत है कूलंट लीक होन्दे कारन की अस ड्यूदा है साथी गड़ी दे इंजिन जु ऑबर हीट होना शुरू हो जानता है गड़ी दे इंजिन दे ऑवड़ी खोन न Almost just कि नीज अन जसदे कारन साथी गड़ी दे इंजिन सीज भी हो सक्दा हैлек उनसी देखांगे इंजन दे विच कुलेंट कितों कितों लीख हो सकदा है पहला जो रस्ता है इस तक दूसी देख रहे हूँ इस उनसी इंजन को और दे प्लग कहन दे हाँ ए प्लग इंजन ब्लॉक दे अंदर लगे हों दे हन ए प्लग जो हन अगर ए लूज हन जान लीख हन वो थो भी इंजन ओयल जो है इंजन कुलेंट जो है लीख कर सकदा है क्योंकि इंजन कुलेंट दा रस्ता जो है इंजन को और प्लग दे बिच्चों ही होके जहनता है दूसरी जग आनदा है बाडर पंप अते इंजन ब्लोग दे अंदर एक गैसकर लगी होंदी है अगर बाडर पंप बॉड़ी दे बोल्ट लूज हो जान दे हन जहां एक गैसकर जो है सही तरी किनाल नहीं बैठ दी है जहां क्रैक हो जान दी है ताम भी कूलेंट जो है लीख कर सकदा है फिर अंदर है थर्मोस्टेट होजिंग थर्मोस्टेट होजिंग विच्वीक गैसकर दी बरतो किती जान दी है जिस्तों अगर वो लीख हो जान दी है ताम भी कूलेंट जो है लीख कर सकदा है फिर अंदर है कूलेंट वाले होज जिनने भी रबर दे हो जान, जो cooling system बिच बरते जान दे हन, अगर हो समय उन सार crack हो जान दे हन, जा उना दे कलम पर जो हन, lose हो जान दे हन, ता भी coolant जो है leak कर सकदा है फिर अन्दा है radiator, रेडियेटर दे अगर जिनना नलियां दे बिचो, cooling गुजरदा है, ओ crack हो जान दे हन, जा रेडियेटर दे body जो प्लास्टिक दी बनी हों दी है, ओ crack हो जान दी है, ता भी coolant जो है, ओ leak कर सकदा है फिर अन्दा है, एजर्वर, एजर्वर जो है, एक coolant दा एक हिस्सा हों दा है, इसनों प्लास्टिक दे डबबा भी कहन दे हन, अगर ये डबबा जो है, दुआँ सेह बिच बने हों दा है, इस दी partition नो, seal किता जान दा है अगर ये partition leak हो जान दी है, जाँ ओ दोना partition दे बिच कोई gap आ जान दा है, ता भी coolant leak कर सकदा है अगर सानू coolant दी leak के दी को समस्या हों दी है, ता सानू सब तो पहलना इना point आनू त्यान नाल देखना पवेगा उस्तो पादा हों दा है, इंजन ओयल दार साब, जो दो जित्तिरफ सी गड़ी खड़ी कर दे हैं, अगर सानू कोई lubrication जी चीज जो है, लीक नजरा हों दी है, ता परदार ता नजरा हों दा है, सानू इस समझना चाहिएदा है, जान ता गड़ी दा, गेरा leak हो रहा है, जा खर Ent in Engine servers इंजनregation जो है inजन वीच कितों कितों लीक हो सकता है पहला जो कारणा है ड्रेन प्लग अगला सीं गड़ी सरविस करदे समय ओयल सापता जो ड्रेन प्लग है उन्हों से तरीके नाल टाइट नहीं कीता है जां असंक्राइण ड्रेन प्लग दी जो वाशिर्व है उसनों नहीं तां भी डेरेने प्लग तो इंजनवाई लीक होँना शुरु हो जावेगा दूसरा आंधा है क्रेंक ढप दी अगली ते पिछली सीप क्रेंक donations दे बिच दू सील नहां जूज हुन दीयान एक जो है अगले पास से हुँन दीयान स्धी अगले सील लीक है ताँ जो है डंपर पुड़ी दे नेड़े तो अनू और सी पेजे नजर आवेगी अगर पिशे वाली सील जो है क्रेंक्शाफ्ट दी लीक है ताँ तो अनू इंजिन वाल जो है केर वोक्स से रस्ते आना शुरू हो जावेगा तो अनू पता लग जाएगा गर इंजिन दी फ्रांट जहां रेर सील लीकेज है फिर आंदा है कैमशाफ्ट तो उसी चितर बिच देख रहे हो कैमशाफ्ट सिलिंडर हैड दे ओपर फिट किती गी हुन दी है कैमशाफ्ट बिच दो सील ना लग दिया हन अगर फ्रांट वाली जहां रेर वाली सील लीक हो जान दी है तां भी इंजिन वाल जो है लीक हो सकदा है फिर आंदा है ओल संप अगर किसी बज़ा दे कारण ओल संप क्रैक हो गया है जहां ओल संप दी जो गैस कट है वो क्रैक है जाँ ओल सांप दे बोल्ट जो हन वो लूज हो गे हन ताँ भी इंजनोल जो है वो लीख होना शुरू हो जावेगा फिर आँदा है टैपट कवर टैपट कवर जो है संटर हैड दे उपर लगा होंदा है अगर टैपट कवर दी गैस कट अपने जगाते सेट नहीं बैटी है जाँ इस दे बोल्ट जो हन लूज हन ताँ भी जो है इंजनोल लीख होना शुरू हो जावेगा उस अतुपाल आनता है इंचन दांडिड साँ घड्डि दे विच डीजर पट्रोल कितों लीख हो सकता है असा अजितना पता लगगेगा सानू समयल तो पता लग जएगा कि जो है फ्युल लीक हो राया है इंजन दे बिच फ्यूल लीक हो रहता है चो करने के है ने वेगडि Says ज्यादा जो फ्यूल है वो कंज्यूम करना शुरू कर देंदी है वह आसे देखांगे गड़ी दे बीच फ्यूल सिस्टम जो डीजल जब पट्रोल है कितों कितों लीक हो सकता है पहला नमबर आउन्दा है फ्यूल टेंक पहला गड़ियां विच शीट दे बने होई फ्यूल टेंक अंदेसन और काफी गड़ियां विच प्लास्टिक दे बने होई फ्यूल टेंक आरेहन अगर कोई टैंक जो है उस दे जो है ड्रेन प्लाग लूज हो गया जहां कोई होज कलंप लूज हो गया जहां फ्यूल टैंक जो है क्रैक हो जानदा है तां भी जो है फ्यूल लीक होना शुरू हो जावेगा दूसरा आउंदा है फ्यूर सिस्टम दे अंदर जिनने भी होस पाइप लगे हो यहां जिनने भी पाइपा लगे हो यहां चाहिए यो टैंकी तो लएके पांप तक जिनना भी पाइपा लगे हां चाहिए बोड़ी दे उपर हां चैहे body दे था लिहान गड़ी दी और सारी पैपां जो है अगर कोई क्लाम पर lose है जाम करेब पैप crack हो गई है उत्वligen fuel leak हो सकता है फिर आउन दा है fuel filter गड़ी दीजे fuel filter जेत्पार गिता गया है अगर fuel filter दी body crack है जा fuel filter ल्यूद वाँसी फ्यूल्टर हो जिएन्देनाल टाइट कर दे हैं अगर उसी गैसकेट क्राइग है जा फिर फ्यूल पाइपा देक लाम पर लूज हान उत्थों भी फ्यूल जो है लीक हो सकता है फिर आउन्दा है हाई प्रेशर पांप पर डीजल गड़ी विच दो पांप होंदे हैं एक हाई प्रेशर पांप होंदा है एक हैंड प्रैमिंग पांप होंदा है अगर हाई प्रेशर पांप जा हैंड प्रैमिंग पांप दियां जो वैंजो वाश रहा हैं अगर उह कस जान जान ओख्राब हो जान दियाँ अत्तों भी डीजल लीक कर सकता है जान फ्यूल पांप पांप दे इंटर्नल अगर कोई प्रोल्म आए अंधी है जो अत्तों भी शाफ्ट दे द्वारा फ्यूल लीकेज हो सकता है क्योंकि प्यारे बच्चियों तो नूँ पता है कि फ्यूल पाम्प दे अंदर जो फ्यूल है वो एक कूलिंग सिस्टम दा काम भी करदा है क्योंकि वह दे बिच कोई भी कूलिंग ठुटू ठंडा करना बास्ते कोई भी मोभले आल दी जुरूरत नहीं पैंदी इसलिए अग पुस्ते जॉइंट लूज हान जां इंजक्टर दी बोडी क्रैक हो गई है ता अब यो थो डीजल लीक होना शुरू हो जानता है इसना प्यारे बच्चियों आज जासी पढ़िया इंजन दी जांच दे बीच पहला सी पढ़िया की इंजन की हुंदा है फिर आसी पढ़िय इंजन दी जांच भेश जांच जरूरी है फिर आसी पढ़िया की इंजन दे रिसाव केढ़े केढ़े है फिर आसी पढ़िया की इंजन वीच बाकर रिसावदे की कारण उन्दिहन इस तरह मेंनु आज है तौन्वे चैप्टर चेंगी तरह समझ आगया हो वेगा मैं तो आड़ा सारे हैं दा बहुत बहुत तन्वाद करदा हां थेंक यू थेंक यू वेरी मच